नमस्कार, मैं हूं माही सिंह और आप देख रहे हैं next nine news. Chandrashekhar Azad Nagina seat पर एक लाख पचहत्तर हजार वोटों से जब से जीत उन्होंने दर्ज की है, कहीं ना कहीं पार्टियों में उनकी पैठ बढ़ती हुई नजर आई। और पार्टियों की ही बात नहीं करें, अब chandrashekhar azad जमीनी स्तर पर जिस तरीके से जा रहे हैं, जनता को कहीं ना कहीं संबोधित करते हुए नजर आ रहे हैं और वो अब जल्द से अगस्त मार्च में एक मार्च भी निकालने वाले हैं, मार्च परेड, जिसमें राहुल गांधी के वो पग चिन्हों पर चलने का पूरा प्रयास कर रहे हैं। जी हाँ, अब राहुल गांधी ने भारत जोड़ो न्याय यात्रा निकाली थी। अब chandrashekhar azad लोगों से मिलने के लिए, लोगों से जुड़ने के लिए वो भी पद यात्रा निकालने वाले हैं अगस्त के महीने में। अब ऐसे में देखना बेहद दिलचस्प होगा कि अगर ऐसा कुछ होता है तो chandrashekhar azad किन वर्गों के वोटों में सेंधमारी करते हुए नजर आएंगे। और लगातार उनको दलितों का नेता कहा जाता है, तो क्या वो ये मिथ तोड़ने के लिए दलितों के बीच नहीं जाकर बल्कि सभी समुदाय के लोगों के बीच अपनी पैठ बनाना चाहते हैं, सभी लोगों का दुख दर्द जानना चाहते हैं। क्योंकि अभी जो chandrashekhar azad का एक तरीके का कैरियर कह लीजिए, जिस तरीके से उनका बैकग्राउंड रहा है, वो लगातार जहां पर कुछ गलत होता है वहां के लिए वो आवाज उठाते हुए नजर आए। अभी हाल ही में एक दलित युवक की मौत हो जाती है जिसको मार दिया जाता है, उसके लिए chandrashekhar azad योगी सरकार पर सवाल उठाते हैं और पचास लाख की मांग करते हुए नजर आते हैं और कहीं ना कहीं सरकार के ऊपर प्रेशर बनाते हैं कि अगर आपने इस पर जल्द से जल्द कोई कार्रवाई नहीं की, पचास लाख रुपए नहीं दिए उस पीड़ित परिवार को, तो मैं मोर्चे पर बैठ जाऊंगा और मोर्चा कोई साधारण मोर्चा नहीं होगा, वो सरकार को हिलाने वाला होगा। ऐसे में chandrashekhar azad का जिस तरीके से रुख रहा है वो जनता के करीब जाता हुआ उनको दिखाई देता है। पहले आप उनकी एक वीडियो देखिएगा किस तरीके से उस दलित युवक के लिए वो आवाज उठाते हुए नजर आते हैं और योगी सरकार पर भी हमला बोलते हुए वो नजर।
देखिए, मुझे कहने में बड़ा कोई संकोच नहीं है कि उत्तर प्रदेश में अब बोली लगा के दलितों की हत्या होने लगी। यहाँ की जो घटना है वो बहुत डरावनी है। किस तरह से चैलेंज करके एक बाईस साल के बच्चे की हत्या कर दी गई। उसके माँ बाप ढूंढते फिरते रहे, थाने के संबंधित अधिकारियों ने लापरवाही बरती, जिसके कारण आज वो बेटा हमारे बीच में नहीं। और तो और जो आरोपी था उसको इतना समय मिला कि उसने आराम से सरेंडर कर दिया, पुलिस को गिरफ्तार नहीं कर पाई। ये पुलिस का इतना बड़ा फेलियर है। उसके साथ और वो शातिर इतना है, जिसको जुनैल बताया जा रहा है, वो इतना शातिर है कि उसने पांच अन्य लोगों के नाम ले दिए कि ये मेरे साथी थे। बाद में पुलिस का जानकारी में अपनी जो कार्रवाई है, अपनी जांच में मानना है कि वो पांचों लोग उसमें नहीं थे, ये उसने किसी और मंशा से दिए। इसका मतलब वो एक शातिर अपराधी है जिसने सोच समझ के ये हत्या की है, उस पर कठोर से कठोर कार्रवाई हो और फास्ट ट्रैक कोर्ट में मुकदमा चले। और जितने भी ऐसे अधिकारी हैं जिन्होंने अपने कर्तव्य के प्रति जिम्मेदारी नहीं, अपने कर्तव्य की जिम्मेदारी निर्वहन नहीं किया, उन पर सख्त कार्रवाई हो, जिससे कि और थानों में गरीबों की जो के साथ जुल्म हो रहा है, वो जुल्म करने वाले लोगों पर कार्रवाई होना आसान हो जाए, सभी अधिकारियों को इसकी संदेश जाए। साथ साथ परिवार की हालत बड़ी कमज़ोर है, तो हमने परिवार के लिए पचास लाख रुपए की आर्थिक मदद की मांग की है, क्योंकि उनका जो यही कमाने वाला बच्चा था, इस बिटिया के भी दो बच्चे हैं और उनके माँ बाप भी वृद्ध हो चुके हैं, इनके लिए भी हमने मांग की है और एक सरकारी नौकरी की हमने मांग की है, परिवार की सुरक्षा की। और साथ साथ उसमें जो संलिप्त और लोग हैं, जिनका पुलिस द्वारा भी बताया गया कि और भी लोग उसमें शामिल हैं, उनकी भी उनको भी जो है जल्दी जल्दी जानकारी करके और उनको भी सख्त से सख्त सज़ा जो है मिले, उनको गिरफ्तार किया जाए और संरक्षण करने वाले अधिकारियों पे, लापरवाह अधिकारियों पे कार्रवाई हो, ऐसी हमने मांग की है। इस
वाले भीम आर्मी किस तरीके से तैयारी करेगी?
मैंने अपने लोगों से ये आग्रह किया है कि ये लोग भी बहुत मजबूत हैं, पहरेदार हैं और महापुरुषों के मिशन को आगे बढ़ाना चाहते हैं। आज इन्होंने अपनी शक्ति बल से ये भी स्पष्ट कर दिया है कि अब ये किसी से झुकने वाले नहीं हैं और डरने वाले नहीं हैं। तो मैं मानता हूं कि आने वाले जो उपचुनाव है, जो खैर का प्रस्तावित उपचुनाव है, छह महीने के अंदर होना है, मैंने इनसे मांग भी की है कि सिर्फ झंडा और नारे से आगे बढ़ के अब ये उस विधानसभा की बूथ कमेटी, सेक्टर कमेटी, विधानसभा कमेटी तैयार कर लें और एक एक वोट भाईचारा बना के azad samaj party के समर्थन में लेकर आएं। और जो आवाज़ जिस तरह इन्होंने दिल्ली में अपनी आवाज़ पहुंचाई है, तो अगले छह महीने के अंदर उत्तर प्रदेश की असेंबली में भी इनकी एक मजबूत आवाज़ जानी चाहिए, जो यहाँ के कमजोर और हक वंचित समाज के लोगों से, यहाँ की सरकार से आंख में आंख डाल के सवाल पूछ सके।
कितनी सीटों पर लड़ाई, कितनी सीटों में तैयारी है, कितनी सीटों पर तैयारी होगी?
ये पार्टी का इशू है, मेरा।
तो देखा आपने किस तरीके से चंद्रशेखर आजाद ने एक अपनी मजबूत पकड़ अपने कर्मों के वजह से बनाई है। ऐसे में माना यही जा रहा है कि आने वाले दिनों में अगर वो संसद पहुंचते हैं तो किस तरीके से गरीबों के लिए, जो पीड़ित लोग हैं उनके लिए किस तरीके से आवाज उठाते हुए नजर आएंगे, एक अकेली सीट से लेकर दलित का प्रतिनिधित्व करते हुए नजर आएंगे या फिर ऐसे समाज का प्रतिनिधित्व करेंगे जिनके लिए कोई खड़ा नहीं होता है। ऐसे में देखना आने वाले दिनों में बेहद दिलचस्प होगा कि चंद्रशेखर आजाद का जो जलवा है वो किन पार्टियों के ऊपर भारी पड़ता है। अभी ऐसे देखा जाए तो मायावती के ऊपर कहीं ना कहीं चंद्रशेखर आजाद लगातार भारी पड़ते हुए नजर आ रहे हैं। अब लोग कहीं ना कहीं आजाद को एक दलित चेहरे और दलित नेता के रूप में देख रहे हैं और मायावती की जो किताब है वो धूमिल पड़ती हुई दिखाई दे रही है। अगर ऐसे रहा तो कहीं ना कहीं जो मायावती का सुपड़ा है वो उत्तर प्रदेश से साफ होता हुआ नजर आएगा, बल्कि और भी राज्यों से मायावती का सुपड़ा साफ हो सकता है। फिलहाल देखना दिलचस्प होगा कि चंद्रशेखर आजाद की आने वाले दिनों में किस तरीके की और रणनीति होती है, इस पर जरूर चर्चा करेंगे। फिलहाल आपको क्या कुछ लगता है आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएगा। फिलहाल के लिए बस इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए हमारे साथ बने रहिएगा next nine news पर।